Hello students, welcome to AffairsCloud, Learn to Lead. My name is Vikas Rana. So students, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर क्लाउड्स के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू प्ले स्टोर। ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए अवेलेबल है। Once you have downloaded, log in through your Gmail ID and आपको होम पेज पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आप होम पेज पे देखेंगे आपको जो भी कोर्स ऑफर किए जाते हैं हमारे द्वारा एंड जो आपने कोर्स परचेज किया हुआ है। अगर आप विकास टेन का कोड यूज करते हैं तो आपको स्ट्रेट अवे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। बट हमारा कोर्स इतना बेटर क्यों है, why we think कि हमारा course one of the best course है in the industry for preparing for current affairs, क्योंकि हम current affairs डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, जिसमें से डेली बेसिस पे आपको बीस क्वेश्चंस की क्विज प्रोवाइड की जाएगी जो आपकी रिवीजन में बहुत हेल्प करेगी। एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी डेली बेसिस पे of the current affairs of that particular day. Similarly weekly basis पे आपको पचास क्वेश्चंस की क्विज और PDF of compiled current affairs of week and monthly basis पे आपको एक टॉप हंड्रेड current affairs की पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएगी, जो उस पूरे महीने का current affairs का जिस्ट होगा, जो प्रिपरेशन में रिवीजन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको लगेगा हम सिर्फ इतना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन नहीं, हम इंग्लिश के साथ साथ आपको हिंदी में भी ये सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं। नॉट जस्ट दिस, हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी current affairs प्रोवाइड करते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस कराते हैं ताकि आपकी रिवीजन हो सके फॉर बैंकिंग एग्जाम। इसी के साथ साथ हम एक नई तरीके की पीडीएफ्स आप सभी के लिए लाए हैं, एक इंटरेस्टिंग वे ऑफ लर्निंग, वो है इंफोटेनमेंट इन्फोग्राफिक्स। बड़ा ही मजेदार तरीके से आप इनको एंजॉय करते हुए पीडीएफ्स को पढ़ सकते हैं, तो इनको जरूर चेक कीजिएगा। इसी के साथ साथ हम आपको बीस टॉपिक वाइज current अफेयर्स भी रिवाइज कराते हैं डेली बेसिस पे। डेली एक एक टॉपिक की वीडियो आती है हमारे यूट्यूब चैनल पे, जो ट्वेंटी टॉपिक्स हैं, जैसे apps and web portals, important days, books and authors, आपके national affairs, international affairs, sports, defence, awards, इन सभी टॉपिक्स को हम मंथली बेसिस पे कवर करते हैं। एंड डेली हमारे यूट्यूब चैनल पे आपकी daily videos, monthly videos, weekly videos, topic wise videos, ये सब कवर करा जाता है, जो बहुत हेल्पफुल रहता है प्रिपरेशन के लिए। So I think this is the best course that you can find for current affairs on internet. Apart from this friends, आप जैसा मैंने बताया विकास कोड टेन, विकास टेन कोड को अगर आप यूज करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम पार्ट टू डिस्कस करेंगे national affairs of July month. Part one video already upload की जा चुकी है और अब हम पार्ट सेकंड को अपलोड करेंगे, जो आगे आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। बहुत अच्छा कंटेंट है, रिवाइज करेंगे कुछ पहले कंटेंट को और साथ ही साथ आपके लिए बड़े इंटरेस्टिंग current अफेयर्स लाए हैं। नोट्स ज़रूर बनाना, नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे आज की वीडियो में। साथ ही साथ पुराना रिवाइज कर सकते हो, रिवीजन पर्सपेक्टिव से भी बहुत अच्छी वीडियो रहेगी ये, ठीक है।
चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहले हम बात करेंगे ई नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट की। अब एग्रीकल्चर मार्केट आ गया और स्टार्टिंग में ई आ गया, मतलब हम डिजिटल इंडिया की बात कर रहे हैं और हम हम कुछ सब कुछ ऑनलाइन लाना चाहते हैं। तो एग्रीकल्चर के जो हम प्रोड्यूस होते हैं, जैसे आपने व्हीट प्रोड्यूस किया किसी फार्मर ने और वो अपने प्रोड्यूस को वो हरियाणा में प्रोड्यूस करता है और उसको गुजरात में जाके अपने व्हीट को बेचना है, तो वो ईजिली कर पाए, उसको ईजी हो सके ताकि वो जो गुजरात में ट्रेडर्स हैं उनके साथ कांटेक्ट कर सके एंड ईजिली अपने प्रोड्यूस को एक जगह से दूसरी जगह पे वो बेच सके। इसी को लाने के लिए अभी गवर्नमेंट ने ये e national agriculture market launch किया। काफ़ी अच्छा और इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। इसी को ई नाम के नाम से भी जानते हैं, पीओपी मतलब प्लेटफॉर्म ऑफ प्लेटफॉर्म। तो अभी क्या लॉन्च किया गया है? नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, जो कि एक platform e national agriculture market. जैसे आपका सिमिलर प्रोडक्ट्स होते हैं ना, आपको जैसे मान लो कुछ फोन खरीदना है, आप चाहेंगे अमेजोन पे, आप फ्लिपकार्ट पे जाएंगे, तो ऐसे ही अगर आपको कोई व्हीट खरीदना है या फिर कुछ और राइस खरीदना चाहते हैं या कोई और प्रोड्यूस एग्रीकल्चर प्रोड्यूस खरीदना चाहते हैं, तो आप इस एग्री नैम एग्रीकल्चर जो कि हमारा नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट है, यहाँ पे आप आगे जाएंगे एंड यहाँ से आप ईजिली, इससे बेनिफिट क्या होगा बेसिकली, आप जो फार्मर्स है ना वो ईजिली अपने प्रोड्यूस को एक तो बेच पाएंगे और इसी के साथ साथ उनको बेटर प्राइस भी मिलेगा। मान लो किसी दूसरी स्टेट में ज़्यादा प्राइस है तो वो अपने वहाँ जाके प्राइस को बेच सकेंगे, ठीक। फार्मर्स को बहुत बेनिफिट मिलेगा इससे। नेक्स्ट आ जाते हैं केरला की बात कर लें। केरला स्टेट की हमने बात करते हुए कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, जैसे इनका खुद का एक OTT over the top platform है जिसका नाम है सी स्पेस। इन्हीं के द्वारा एक अपना खुद इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर रहेगा इनका केरला का, क्या नाम है उसका? के फोन के नाम से, ठीक है। केरला का जो वो पहली स्टेट बनी and the only state in India जिनका खुद का इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है। क्या नाम? Kerala fibre optic network, K FON के नाम से, काफी इंपॉर्टेंट, ठीक। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे आईआईटी मद्रास ने टॉप किया in the overall list of NIRF ranking. NIRF क्या होता है? National institutional ranking framework, ministry of education के अंडर आता है ये, और इन्हीं के द्वारा इंडिया रैंकिंग निकाली गई 2022 की of higher educational institution on performance based. अगर यहाँ पे मैं ओवरऑल कैटेगरी की बात करूं तो आईआईटी मद्रास ने टॉप किया। आईआईटी मद्रास जो कि चेन्नई तमिलनाडु में इन्होंने टॉप किया। It retained the first position in the overall category for the fourth consecutive time, और इंजीनियरिंग कैटेगरी में सेवेंथ कॉन्जिक्यूटिव टाइम पे ये फर्स्ट पोजीशन पे रहे इन एनआईआरएफ रैंकिंग। फिर एक और न्यूज़ डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, नोट करिएगा। हम बात कर रहे हैं गुजरात सेमीकंडक्टर पॉलिसी की। इससे पहले आप देखेंगे सेमिकॉन इंडिया।
आपको याद है सेमिकॉन इंडिया कहाँ पे हुआ था, किसके द्वारा कराया गया था? बेंगलोर में हुआ था, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था। और इसका मेन एम क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था कि इंडिया को हम मैन्युफैक्चरिंग हब बनाएंगे सेमीकंडक्टर का। हम जानते हैं जो सेमीकंडक्टर की चिप्स होती हैं ये आपकी हर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में यूज़ होती है, हर टेक्नोलॉजी में आजकल यूज़ हो रही है। चाहे आप अपने फ़ोन्स को ले लीजिए, लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स, आपके घर में एसी है उसमें, आपकी कार्स जो आ रही हैं उनमें आप देखेंगे कि चिप्स ही चिप्स यूज़ होती हैं, ये सेमीकंडक्टर चिप्स। तो अगर आपने अभी न्यूज़ फॉलो करते हैं तो आपने देखा भी होगा कि कुछ कार मैन्युफैक्चरर्स ने ये बोला था कि हम कार्स की प्रोडक्शन को कम कर रहे हैं। रीज़न बीइंग कि वहाँ पे मैन्युफैक्चर चिप्स की शॉर्टेज हो गई है all around the world. Not just this friends, एक और इंसाइट देता हूं मैं आपको। अभी आप देख रहे हैं कि ताइवान पे चाइना अपना दबदबा बनाना चाहता है और यूएस चाहता है कि वो ऐसा ना कर सके। चाइना बोलता है कि ताइवान चाइना का ही पार्ट है। One of the main reason Taiwan, Taiwan इतना इंपॉर्टेंट है because it is one of the largest manufacturer of semiconductor these chips. In chips का बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है, मैन्युफैक्चर है ताइवान, तो उस पर डेफिनेटली जो कंट्रोल करेगा डेफिनेटली उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी मिलेगा। Coming back to the news, हम बात कर रहे थे गुजरात सेमीकंडक्टर पॉलिसी की। क्वेश्चन आएगा कि वो पहली स्टेट इंडिया में कौन सी बनी जिन्होंने एक डेडिकेटेड सेमीकंडक्टर पॉलिसी लॉन्च की, वो है गुजरात की। और ये 2022 से लेकर 27 साल तक, दो मतलब 5 साल के लिए ये आपकी सेमीकंडक्टर पॉलिसी लॉन्च की गई है। इसके अंडर 2 लाख नई एम्प्लॉयमेंट देने की बात करी गई। मूविंग ऑन, फिर हम बात करेंगे गवर्नमेंट के द्वारा एक जागृति मैस्कॉट को लॉन्च किया गया। आप राइट साइड में देख सकते हैं ये मैस्कॉट, ये बेसिकली क्या सिग्निफाई करता है कि जो हमारे कंज्यूमर्स हैं, जो शॉप्स पर जाके या कहीं पे भी कोई भी प्रोडक्ट किसी से खरीदते हैं, उनको कंज्यूमर्स बोलते हैं। उनको जागरूक कराने के लिए, उनको एम्पावर करने के लिए, उनको अपने राइट्स बताने के लिए कि कोई उनके साथ चीट ना कर पाए, कोई उनके साथ धोखाधड़ी ना कर पाए, और अगर कोई उनको लगता है कि दे आर बीइंग एक्सप्लॉइटेड तो वो कहाँ पे जाके कॉन्टैक्ट करे, इन सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे बताया गया। और अगर आप बहुत पहले एक स्लोगन भी आता था, हम उसको गाने की तरह बोलते थे, जागो ग्राहक जागो। वो क्या था? वो यही था आपका कि जो ग्राहक हैं, जो कस्टमर्स हैं, उनको अपनी अवेयरनेस क्रिएट कराने के लिए, उनको अपने राइट्स के बारे में अवेयर कराने के लिए ही ये लॉन्च किया गया था। तो इस मैस्कॉट का पहले क्या नाम याद रखेंगे, वो है जागृति मैस्कॉट, ठीक है। और स्लोगन का नाम क्या है? जागो ग्राहक जागो। आप सभी के लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज़ फ्रेंड्स, जैसे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं वेरियस टॉपिक की, जैसे पॉकेट पीडीएफ, जो आपकी पॉकेट पीडीएफ है ये आप याद रखिए, और जो टॉपिक वाइज पीडीएफ है ये आपकी before seventh of every month आप तक पहुंच जाएगी, एप्लीकेशन में अपलोड कर दी जाएगी, आप वहां से ले सकते हैं। जैसे वीकली पीडीएफ है, अब वीकली पीडीएफ आपको हर सात दिन में ईजिली मिलती रहेगी, क्योंकि वीकली तो हर हफ्ते आ जाता है, तो हर हफ्ते हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करेंगे। स्टैटिक क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको दस तक मिल जाएगी, दस तारीख तक। स्टेट वाइज की बात करें तो ये आपको बीस तक मिल जाएगी। अगर हम वीकली की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया, ये तो हो गई पीडीएफ, लेकिन अगर मैं क्विज की बात कर रहा हूँ, वीकली क्विज की, तो seven days after every seven days आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। टॉप हंड्रेड, टॉप हंड्रेड जो क्वेश्चंस के एक पीडीएफ होती है वो आपको टेन तक प्रोवाइड कर जाएगी ऑफ एवरी मंथ। मंथली भी ऐसी जो मंथली current affairs की पीडीएफ, एक कंपाइल्ड पीडीएफ होती है, वो भी आपको टेन तक प्रोवाइड कर दी जाएगी, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसके अलावा हम आपको जो कंटेंट प्रोवाइड करते हैं ना, वो इंग्लिश इंग्लिश में नहीं, इंपॉर्टेंट चीज़ जो याद रखने की है, हम आपको हिंदी में भी कंटेंट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। जो रिटर्न मटेरियल होगा आपका हिंदी लैंग्वेज में भी प्रोवाइड किया जाएगा, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। बैंकिंग अवेयरनेस के क्वेश्चंस की पीडीएफ भी हम आपको before tenth of every month provide कर देंगे। डेली की हम आपको डेली लाइव जो होते हैं डेली सेशंस आप यूट्यूब पे देख सकते हैं, और जो हमारे पेड यूजर्स हैं वो कैरियर्स क्लाउड एप्लीकेशन पे जाके पीडीएफ्स को डाउनलोड कर सकते हैं एंड रेफरेंस के लिए साथ-साथ पढ़ भी सकते हैं, बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा। इंपॉर्टेंट चीज़ बताने का मेरा मेन एम यहाँ पर ये है कि जो कंटेंट है ना, हम हिंदी में भी प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे अभी भी पूछते रहते हैं सर कंटेंट हमें कहाँ मिलेगा, हिंदी की पीडीएफ्स कहाँ मिलेंगी, आप जो पीडीएफ पढ़ा रहे हैं, जो क्वेश्चंस पढ़ा रहे हैं वो हिंदी में कहाँ मिलेगा। तो बेटा जो हमारी वेबसाइट है, ठीक है, हमारी जो एप्लीकेशन है, नॉट वेबसाइट, हमारी एप्लीकेशन पे आप जाइए, एप्लीकेशन पे आप हमारे कोर्स चेकआउट करेंगे, वहां पर हम आपको हिंदी में भी कंटेंट पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे India will get their first ever under water train. Under water train आने वाली है इंडिया में दोस्तों 2023 तक। तो कहां पर आएगी? कोलकाता में आएगी, कोलकाता वेस्ट बंगाल में। किस रिवर के ऊपर आएगी? हुगली रिवर के ऊपर आएगी। हुगली रिवर एक ट्रिब्यूटरी है आपकी गंगा रिवर की, इसी के नीचे आप देखेंगे ये अंडर वाटर है, मैं ऊपर बोल गया, अंडर वाटर ट्रेन है तो ऑब्वियसली रिवर के नीचे बनाई जाएगी, जैसे आप पिक्चर में देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसा दृश्य होगा, बहुत सुंदर लगेगा देखने में भी, और जो ट्रैवल जर्नी होगी वो बहुत अच्छी होगी। ट्रैवल जर्नी कितनी होगी? 16.34 किलोमीटर की ईस्ट से वेस्ट कॉरिडोर के लिए। कोलकाता में आएगी ये अंडर देयर फ्यूचरिस्टिक मेट्रो, ये कवर करेगी 16.34 डिस्टेंस को, और 2023 तक, अर्ली 2023 तक इसको लॉन्च करने की बात की गई। The first ever under water train कहाँ पर? कोलकाता में। किस रिवर पे आएगी? रिवर हुगली के अंदर डेवलप की जाएगी, जो कि एक डिस्ट्रीब्यूटरी है गंगा की, ठीक है। फिर ट्रिब्यूटरी नहीं है, डिस्ट्रीब्यूटरी, इसी के साथ साथ एक चीज और क्या कि 16.34 किलोमीटर की इसकी लेंथ रहेगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे असम की। असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच में अभी एक बॉर्डर डिस्प्यूट साइन किया गया। हम देखते हैं कि काफ़ी सालों से असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच में लैंड डिस्प्यूट है कि उनकी एक बाउंड्री डिस्प्यूट है कि कौन सी बाउंड्री कहाँ तक है। तो उसको रिजॉल्व करने के लिए एक अभी पैक्ट साइन किया गया जिसका नाम दिया गया नामसाई डिक्लेरेशन। ये नामसाई डिक्लेरेशन क्यों नाम दिया गया? क्योंकि ये नामसाई एक जगह है अरुणाचल प्रदेश में, उधर इस डिक्लेरेशन को साइन किया गया था, तो इसीलिए इसको नामसाई डिक्लेरेशन के नाम से जाना जाता है। असम की बात करें तो चीफ मिनिस्टर हिमंता बिस्वा शर्मा जी और अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो चीफ मिनिस्टर रहेंगे पेमा खांडू जी। फिर आ जाते हैं पहली India Nepal Bharat Gaurav tourist train, ये कहाँ से फ्लैग ऑफ की गई? न्यू दिल्ली से। आईओसी की बात करें, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, उनके द्वारा लॉन्च किया है कि इंडोर सोलर कुकिंग स्टोव जिसका नाम है सूर्य नूतन। पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया वाणिज्य भवन को। वाणिज्य भवन जो कि क्या है, नई प्रेमिसेस है या नई बिल्डिंग है आपकी कॉमर्स मिनिस्ट्री की। आंध्र प्रदेश, इनके द्वारा एक एमओयू साइन किया गया बायजूस के साथ for government school kids. Delhi airport, ये पहला इंडिया का एयरपोर्ट बना to run entirely on the renewable power, और वो पावर कौन सी है? Hydro as well as solar. और इन्हीं के द्वारा एक टारगेट ईयर सेट किया गया to become carbon neutral by the year 2030। G Kishan Reddy, इनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया ज्योतिरामा फेस्टिवल। ठीक है, next news Rajasthan. Rajasthan will get India's first AI powered Lok Adalat for fast disposable of cases. ठीक है, एआई पावर्ड मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पावर्ड लोक अदालत मिलेगी इनको, किनको? राजस्थान को। राजस्थान की बात करें तो top performing state in terms of renewable energy और in terms of solar energy वो कौन है? वो भी राजस्थान है। फिर इसी की बात करें, it was followed by Gujarat, followed by Maharashtra. फिर अगर यहीं की बात करें, राजस्थान वो पहली स्टेट है जिन्होंने 10 गीगावाट ऑफ सोलर एनर्जी के टारगेट को अचीव किया है। किसके द्वारा ये पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पावर्ड लोक अदालत डेवलप की जाएगी? यह Rajasthan state legal service authority के द्वारा लाई जाएगी। ठीक है, और इसको लॉन्च किया जाएगा during the eighth all India meet of state legislator state legal service authority, जो कि जयपुर राजस्थान में होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे गवर्नमेंट। गवर्नमेंट फॉर्म करेगी एक 29 मेंबर का पैनल। सबसे पहले तो इसी के बारे में बात करते हैं। ये जो 29 मेंबर का पैनल होगा ना, ये आपके एमएसपी प्राइस को डिसाइड करेगा फॉर वेरियस क्रॉप्स, कि फार्मर्स को राइट प्राइस मिल सके फॉर their crop की, मतलब ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, इतना तो मिलेगा ही मिलेगा। तो इसके लिए एक 29 मेंबर की कमेटी सेटअप की गई, किन के द्वारा, कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा? Ministry of agriculture and farmers welfare के द्वारा ये आपकी 29 मेंबर की कमेटी सेटअप की गई। अब कमेटी है तो किसी के द्वारा लीड की जाएगी, हेड की जाएगी, तो किसके द्वारा हेड की जाएगी? फॉर्मर एग्रीकल्चर सेक्रेटरी संजय अग्रवाल के द्वारा इस कमेटी को हेड किया जाएगा कि एमएसपी सपोर्ट प्राइस को मोर इफेक्टिव एंड ट्रांसपेरेंट बनाने की यहाँ पे काम किया जाएगा।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे एक काफ़ी यूनिक मॉडल लाने की बात की गई कि स्टैंडर्डाइज कर सकें सिविल सर्विस ट्रेनिंग को। उसके लिए एक national standards for civil service training institution को खोलने की बात की गई। डायरेक्ट याद रखने का सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल टू द पॉइंट, ठीक। Next, union minister G Kishan Reddy, इन्होंने इनॉग्रेट किया ज्योतिरामा फेस्टिवल, हम देख ही चुके हैं। फिर जम्मू एंड कश्मीर की बात करें तो होस्ट करेगा जी ट्वेंटी की minister meeting in 2023। Gujarat chief minister की बात करें, इन्होंने सेवनटीन्थ एडिशन ऑफ शाला प्रवेशोत्सव लॉन्च किया। सुप्रीम कोर्ट इनके द्वारा C O A formed advisory committee panel जो कि चेयर किया जाएगा रंजीत बजाज जी के द्वारा। यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी, इन्होंने अप्रूव किया ड्राफ्ट जीएसआर नोटिफिकेशन को टू इंट्रोड्यूस भारत एनसीएपी। गरीब कल्याण रोजगार अभियान की बात करें, कितने साल पूरे हो गए हैं? दो साल पूरे हो गए हैं। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश वो पहला स्टेट बन गया है जिन्होंने अपनी जो कमर्शियल व्हीकल्स होती हैं इनमें दो सिस्टम लगाए हैं। एक तो है व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस और दूसरा है आपका E R S S, early response support system. ये दोनों आपके कमर्शियल व्हीकल में लगाए जाएंगे। वी एल एस ये क्या है? Vehicle location tracking device. Basically ये आपकी जो व्हीकल्स हैं कमर्शियल व्हीकल्स, उनके लोकेशन को ट्रैक किया जा सके कि भाई कहाँ से कहाँ जा रही है, कहीं कोई गड़बड़ी तो नहीं हो रही, कहीं कोई करप्शन तो नहीं हो रहा, कहीं कोई सामान को इलीगल लोड तो नहीं कर रहा, इलीगली उसको बेच तो नहीं रहा है। इन सारी चीज़ों के बारे में ध्यान रखने के लिए। और हिमाचल प्रदेश है तो अगर मान लो वहाँ पे कोई इमरजेंसी हो जाती है, कहीं पर सामान गिर जाता है, कोई ट्रक फंस जाता है, तो उस तक जल्दी से जल्दी हेल्प पहुंचाई जा सके, इसीलिए ये व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस और इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम को लॉन्च किया गया किस स्टेट के द्वारा? वो है हिमाचल प्रदेश। काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, ऐसे ही क्वेश्चंस होते हैं जो आपको याद रखने पड़ते हैं। आजकल ट्रिकी क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ठीक है। सेम चीज़ें बिल्कुल पढ़ सकते हैं आप यहाँ पर। इसी के अलावा आप याद रखेंगे एक और मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की गई जिसका नाम था 112 इंडिया। 112 क्यों? क्योंकि ये एक इमरजेंसी कॉल नंबर है 112, जो कि एक कंपाइलेशन है ऑफ ऑल द नंबर, जैसे 101, 100 एंड 100 जो कि आपका पुलिस का होता है, 101 जो फायर रेस्क्यू का होता है, 108 एम्बुलेंस का, 181 का वीमेन एंड चाइल्ड केयर का, इन सबको इंटीग्रेट किया गया है ना यूनिफाइड नंबर 112। ये सब 112 पे प्रेस करके कॉल कर सकते हैं और आपकी लोकेशन भेज दी जाएगी और जो भी इमरजेंसी कॉल होगी आप वहाँ पे कर पाएंगे with the help of this. अगर कोई भी पर्सन अनसेफ फील कर रहा है या इमरजेंसी में है तो वो 112 पे कॉल कर सकता है। नेक्स्ट आईपीएल की बात करते हैं। गुजरात टाइटंस टीम ने अभी आईपीएल जीता। कौन सा एडिशन था आईपीएल का? 15वां एडिशन था। स्पॉन्सर कौन था? टाटा। कब हुआ? 2022 में कौन सा एडिशन मनाया गया? 15वां एडिशन। जीता किसने? गुजरात टाइटंस ने। कैप्टन कौन था? हार्दिक पांड्या था गुजरात टाइटंस का कैप्टन। तो 15वें एडिशन ऑफ आईपीएल जो 2022 में हुआ था, गुजरात टाइटंस ने जीता। कैप्टन रहेंगे हार्दिक पांड्या और ये टाटा स्पॉन्सर्ड आईपीएल था, मतलब टाटा के द्वारा स्पॉन्सर किया गया था।
ठीक है, और इन्होंने फाइनल में किसको हराया? राजस्थान रॉयल्स को हराया एट नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। अगर राजस्थान रॉयल्स की बात करें तो आपको दो नाम याद रखने हैं जिनको एक ऑरेंज कैप मिली और एक पर्पल कैप मिली। ऑरेंज कैप मिलती है बैटिंग के लिए, पर्पल कैप मिलती है बॉलिंग के लिए। तो बैटिंग में मतलब जिसने सबसे ज़्यादा रन बनाए होंगे उनको ऑरेंज कैप मिलेगी। तो किसको मिली? जॉस बटलर को, जो कि इंग्लैंड के हैं। ठीक है, ये राजस्थान रॉयल्स के लिए खेल रहे थे, इन्होंने eight six three, eight six three run बनाए, जिसके लिए इनको ऑरेंज कैप मिली। फिर पर्पल कैप की बात करें तो ये बॉलिंग के लिए दी जाती है, जिसने सबसे ज़्यादा विकेट्स ली उनको पर्पल कैप मिलेगी। तो यूवी चहल जो कि इंडिया से बिलोंग करते हैं लेकिन राजस्थान रॉयल्स के लिए खेल रहे थे, तो देखेंगे दोनों प्लेयर्स आपके राजस्थान रॉयल्स से हैं जिनको orange cap and purple cap मिली। दोनों प्लेयर्स को 10 लाख रुपए मिले एज अ प्राइज मनी। फिर गरीब कल्याण रोजगार अभियान को 2 साल हो गए अभी हमने देखा। गोवा, गोवा ने सेलिब्रेट किया साओ फेस्टिवल। यहीं पे होता है आपका national museum for customs and GST, ये भी आपका गोवा में ही है। बीच विजिल ऐप, ये भी आपकी गोवा में ही है। अंबुबाची मेला कहाँ पे? असम में मनाया जाता है, असम के कम्माखाया टेम्पल में। तो याद रखेंगे कम्माखाया, क्योंकि अभी न्यूज़ में था, अंबुबाची सेलिब्रेट किया गया है फेस्टिवल, तो पूछ लेंगे आपसे, नाम ना पूछ के फेस्टिवल का पूछेंगे कि कम्माखाया टेम्पल किधर है, तो ये असम में है। इंडिया का largest floating solar power project commission by Tata power in Kerala, अब शायद मध्य प्रदेश हो गया है ये, ठीक है। नेक्स्ट, जो इंडिया का largest floating solar power plant है अब कहां पर है? मध्य प्रदेश में, तो इसको करेक्ट कर लेंगे। One health pilot initiative launch किया गया, मैं इसको यहीं लिख देता हूं। One health pilot initiative launch किया गया है कहां पर? बेंगलुरु में। सेवेंथ एनिवर्सरी ऑफ प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन को अभी सेलिब्रेट किया गया और ये लॉन्च किया गई थी किसके द्वारा? Ministry of urban and, uh, ministry of housing and urban affairs. Next, next हम बात करेंगे खेलो इंडिया यूथ गेम्स की। फोर्थ एडिशन था ये खेलो इंडिया यूथ गेम्स का। पहला एडिशन कब हुआ था? 2018 में हुआ था। कहाँ पे हुआ ये खेलो इंडिया यूथ गेम्स? टेक्निकली तो हरियाणा में ही हुआ था, याद रखेंगे 4 जगह पे हरियाणा में हुआ था और एक जगह आपका दिल्ली में हुआ था। पंचकुला, शाहबाद, अंबाला और चंडीगढ़ यहाँ पे हुआ और हर दिल्ली में हुआ था आपका ये। फिर हरियाणा ने, हरियाणा की टीम ने ही 52 गोल्ड मेडल के साथ टॉप किया इन खेलो इंडिया यूथ गेम, जिसका फोर्थ एडिशन था, ठीक है। इसके बाद महाराष्ट्र आया 45 मेडल्स के साथ और कर्नाटका विद 22 मेडल्स, ठीक है। और Haryana second time Khelo India youth game का टाइटल जीत के जा रहा है, बिकॉज इससे पहले जो इनॉग्रल सेशन था 2018 का, उसमें भी हरियाणा ने जीता था।
नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन के द्वारा अभी forty fourth edition of FIDE chess olympiad जो कि चेन्नई तमिलनाडु में हो रहा है, उसका लोगो एंड मैस्कॉट को रिलीज किया गया। ठीक है, यहाँ पे आप याद रखेंगे जो लोगो का एंड मैस्कॉट का नाम है वो क्या है, थाम्बी, जिसका मतलब है यंगर ब्रदर इन तमिल। ये फोर्टी फोर्थ एडिशन था इंटरनेशनल चेस फेडरेशन का। ठीक है, और ये चेस ओलंपियाड जो हुआ कहाँ पे हुआ था, चेन्नई तमिलनाडु में, 28 जुलाई से लेके 10 अगस्त के बीच में हुआ था at Chennai Tamil Nadu. Highly important. 343 teams ने पार्टिसिपेट किया from 187 countries have already entered for the tournament in open and women's section. Next next अगर थाम्बी की बात करें, ये एक मास्कॉट था इन अ नाइट ड्रेस जो कि वहाँ का ट्रेडिशनल तमिलनाडु अटायर है, धोती विद अ शर्ट, और उनकी जो शर्ट थी उस पर मैस्कॉट पे था chess believe. The mascot is seen standing with folded hand, जो कि एक ग्रीटिंग जेस्चर होता है। नेक्स्ट आ जाते हैं यूनियन मिनिस्टर पीयूष गोयल, इन्हीं के द्वारा मैंगो फेस्टिवल ब्रुसेल्स बेल्जियम में इनॉग्रेट किया गया और पीयूष गोयल जी के द्वारा ही याद रखिएगा इन्होंने ही इंडियन डेलीगेशन को लेड किया था ड्यूरिंग वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो कि डेवोस में हुई थी। फिर वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की एक रिपोर्ट की बात करें जिसमें इंडिया फोर्थ पोजीशन पे आता है in the global gold recycling, और यहीं पे जो टॉप करने वाली कंट्री बनी वो थी चाइना, जो कि मैक्सिमम नंबर ऑफ गोल्ड को रिसाइकल करती है। इंडिया रिसाइकल करती है 75 tons of gold in 2021। World की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर फिश की बात करें कंबोडिया। ओरेकल ने इंट्रोड्यूस किया OCI dedicated region for India market. Ookla speed test global index की बात करें, इंडिया की रैंक रहेगी 115, नॉर्वे एंड सिंगापुर ने यहां पर टॉप किया। India recognised as the country of the year by Europe's biggest startup conference जिसका नाम है VivaTech 2020। आई रिपीट, इंडिया को रिकॉग्नाइज किया गया as the country of the year by Europe's biggest startup conference VivaTech 2020। Next हम बात करेंगे इंडिया और नामीबिया के बीच में एक एमओयू साइन किया गया on wild life conservation and sustainable biodiversity utilization. यहाँ पे याद रखेंगे इंडिया ने 8 से 10 चीतास को बाई किया है नामीबिया से और इनको कहाँ पे रखा जाएगा, कूनो नेशनल पार्क में रखा जाएगा। क्वेश्चन पूछा जाएगा कूनो नेशनल पार्क किधर लोकेटेड है, मध्य प्रदेश में लोकेटेड है, काफी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आ जाते हैं नीति आयोग। नीति आयोग के द्वारा अभी एक इंडिया इनोवेशन इंडेक्स रिलीज किया गया है 2021 का। ये आपका थर्ड एडिशन था जिसमें कर्नाटका ने टॉप किया, followed by Telangana and Haryana. ठीक है, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, इनोवेशन की बात कर रहे हैं तो सिमिलरली एक और बात कर लेते हैं, नीति आयोग की एक रिपोर्ट रिलीज की गई थी जो कि बताती है कि इंडिया सबसे कम इन्वेस्ट करता है research and development policy per capita में। इसी के साथ साथ फिर इसको देखते हुए इंडिया ने एक अपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पॉलिसी निकाली थी जिसमें किस टॉप कौन से स्टेट में निकाली थी ये जिसने अडॉप्ट की, वो है कर्नाटका ही। ठीक है, एक चीज़ और याद रखेंगे, अगर क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि which is the best state for research and development in India, तो वो आपकी कर्नाटका ही होती है। और पूछा जाए कि इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में जिस स्टेट ने टॉप किया वो कौन सी है? कर्नाटका। ठीक है, वाइस चेयरमैन ऑफ नीति आयोग कौन है? सुमन के बेरी। इनके द्वारा third edition of India innovation index release किया गया नीति भवन, जो कि न्यू दिल्ली में है। हर साल नीति आयोग और अपने knowledge partner institute for competitiveness के द्वारा ये इनोवेशन इंडेक्स को रिलीज करता है। ठीक, काफी इंपॉर्टेंट। फिर जो थर्ड एडिशन था, it enhances the scope of innovation analysis in India by leveraging the framework for global innovation index, जो कि WIPO world intellectual property organisation के द्वारा ईयरली बेसिस पे रिलीज किया जाता है। जो फर्स्ट एडिशन था, क्योंकि हम ये देख रहे हैं थर्ड एडिशन है, फर्स्ट एडिशन आपका रिलीज किया गया था अक्टूबर 2019 में और सेकेंड एडिशन आपका जनवरी 2021 में रिलीज किया गया था। नेक्स्ट, आर कविता राव, इनको अपॉइंट किया गया director general और director of National Institute of Public Finance and Policy. Parameswaram Iyer, इनको अपॉइंट किया गया है नए सीईओ ऑफ नीति आयोग, काफी इंपॉर्टेंट, ठीक है, नोट करेंगे इसको। Next, P Udaya Kumar appointed as the chairman and managing director of National Small Industries Corporation Limited. एक चीज और फ्रेंड्स, जब मैं कहता हूँ ना नोट करें तो उसको, उसको तो डेफिनेटली नोट कीजिएगा, नोट जरूर बनाइएगा उस पॉइंट के, लेकिन इसके अलावा जो आपको भी इंपॉर्टेंट लगते हैं ना पॉइंट्स, आप खुद भी अपने नोट्स बनाइए। ये नहीं है कि सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ कि नोट करिए इस चीज़ को, वो नोट करना है, नहीं। अगर कोई पॉइंट, जैसे कई चीज़ होती है मुझे पता है, मैं याद है, शायद मैं उस चीज़ का नोट नहीं बनाऊंगा, लेकिन आपके लिए वो चीज़ इंपॉर्टेंट क्यों हो जाती है, क्योंकि आपके दिमाग में अभी वो चीज़ नहीं है, वो आपके लिए न्यू इन्फॉर्मेशन है। तो बेशक कोई कितनी छोटी इन्फॉर्मेशन हो, ऐसा नहीं होता कि भाई मेरे नोट ज़्यादा बन जाएंगे तो मेरे को कैसे याद होगा। जो चीज़ नहीं आती उसका नोट बनाना है, उसको याद करना है, ठीक है। चलिए वापस आइए। तपन कुमार डेका, इनको अपॉइंट किया गया new director of intelligence bureau IB का न्यू डायरेक्टर कौन बने? तपन कुमार डेका जी, टी के डेका जी। दिनकर गुप्ता, इनको अपॉइंट किया गया new director general of NIA, जो कि है national investigation agency. Next, COP 26 president and NITI Aayog के द्वारा दो इनिशिएटिव लॉन्च किए गए इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बूस्ट करने के लिए। अभी हम देख रहे हैं कि जितने भी कार मैन्युफैक्चरर्स हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल पे शिफ्ट कर रहे हैं। रीजन बीइंग कि जो पेट्रोल है आपका, जो आपका डीजल है, ये क्या है? ये नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं और ये फॉसिल फ्यूल्स हैं, मतलब इनको हम बर्न करेंगे तो एक तो कार्बन रिलीज किया जाएगा एटमॉस्फेयर में, जो कि बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन करेगा, जिससे क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग में भी इंपैक्ट पड़ेगा। और एज वेल एज ये फॉसिल फ्यूल है तो मतलब इनको बनने में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक। लेकिन सोलर एनर्जी क्या है, सोलर एनर्जी को आप इजीली ट्रैप कर सकते हैं और इसको आप कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, और उसको हम फिर चाहे इलेक्ट्रिसिटी से यूज़ करें चाहे कैसे यूज़ करें। तो एक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बूस्ट देने के लिए कि अब जो हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यूज़ करेंगे, ठीक है, जिससे क्या होगा, एक तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आ जाता है वो ये है कि कार्बन एटमॉस्फेयर में रिलीज नहीं होगा, जिससे क्या होगा, आपका इन्वायरमेंट बहुत साफ रहेगा। तो अभी कॉप 26 के प्रेसिडेंट कौन है?
आलोक शर्मा, ये इंडिया की विजिट पे थे, जहां पे नीति आयोग के साथ मिलकर इन्होंने ये लॉन्च किया। इन्हीं के द्वारा एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की गई ई अमृत के नाम से, accelerated e mobility revolution for India's transportation. ये एक मोबाइल एप्लीकेशन है और इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए ही इसको लॉन्च किया गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट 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 हम बात करेंगे ministry of statistics and programme implementation के द्वारा भी एक रिलीज रिपोर्ट रिलीज की गई है, यूथ इन इंडिया 2022। इनके डाटा के दौरान एक डाटा बताया गया, वो डाटा क्या कहता है कि 2036 तक जो इंडिया की यूथ पॉपुलेशन होगी ना, वो रीच कर जाएगी 22.7% और फिर डिक्लाइन करने लगेगी। और जो हमारी इंडिया की एल्डरली पॉपुलेशन है is projected to reach 14.9% कब? 2036 तक। ठीक है, और ये डाटा कब से कब तक है? 21 से 36 के बीच में इन्होंने प्रोजेक्शन करा है। ऑलराइट, और नेशनल यूथ पॉलिसी 2014 के हिसाब से जब हम यूथ की बात करते हैं, जब आप कोई भी पॉलिसी पढ़ेंगे न्यूज़पेपर में कभी भी यूथ टर्म आता है तो याद रखेंगे वो कब से कब तक होता है, 15 से लेके 29 साल के बीच में जो पर्सन होता है उसको यूथ कहते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे हर घर जल certified district in the country कौन सी है? मध्य प्रदेश की बुरहान डिस्ट्रिक्ट। काफी इंपॉर्टेंट। अगर डिस्ट्रिक्ट की बात की जाए तो हर घर सल, हर घर जल सर्टिफाइड डिस्ट्रिक्ट तो बुरहानपुर की मध्य प्रदेश, और अगर स्टेट की बात की जाए तो वो आपकी गोवा है। ठीक है, पहली हर घर सर्टिफाइड डिस्ट्रिक्ट बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट और हर घर जल सर्टिफाइड स्टेट आ जाए तो गोवा। ये आपके हर घर जल जो आपका जल जीवन मिशन था उसके अंडर लॉन्च की गई थी। मींस हर घर को क्लीन ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करने की बात की गई बाय 2024। यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका टारगेट ईयर क्या था, 2024 तक हर घर में clean and drinking clean and safe drinking water पहुंचाने की बात की गई। नेक्स्ट, एस मुंद्रा जी, इनको अपॉइंट किया गया chairman of Bombay stock exchange. Avinash Kulkarni, इनको अपॉइंट किया गया CEO of India Resurgence asset reconstruction company का। आकाश अंबानी, इनको अपॉइंट किया गया as the chairman of Reliance Jio. Justice Satish Chandra Sharma, इन्होंने oath Lee as the Delhi's high court chief justice के तौर पे। Next, international weight lifting federation ने अपॉइंट किया मोहम्मद जलोद को as the president of for the year 2022। Next हम बात करेंगे गवर्नमेंट के द्वारा जो फ्लैग कोड था 2002 को उसको इंप्लीमेंट किया गया। मतलब पहले क्या होता था, सनसेट से सनराइज से लेके सनसेट तक ही आपका जो फ्लैग है उसको फर्ल किया जाएगा। और उसके बाद सनसेट के तौर पे आपने देखा भी होगा, जलियांवाला बाग भी आप गए होंगे, आप वहाँ पे जाते होंगे बॉर्डर पे, तो क्या होता है हर जगह जो भी फ्लैग्स होते हैं ना वो उतार लिए जाते हैं, अनफर्ल कर लिए जाते हैं। लेकिन अभी हमने देखा था कि हर घर तिरंगा एक कैंपेन लॉन्च किया गया सरकार के द्वारा, जिसके, जिसका क्या एम था कि हर घर में अब 75 इयर्स जो हमने कंप्लीट कर लिया इंडिपेंडेंस के, उसको सेलिब्रेट करने के लिए हर घर तिरंगा लॉन्च किया, जिसको, जिसके अनुसार अब घर में तो क्या है कि हर व्यक्ति शाम को अपना तिरंगा नहीं उतारेगा घर से, तो इसके लिए ध्यान में रखते हुए इंडिया के द्वारा जो फ्लैग कोड था 2002 को उसको चेंज किया गया कि अब आपका जो फ्लैग है वो डे एंड नाइट 24 घंटे 24/7 आप उसको फर्ल कर सकते हैं। ठीक है, हाईली इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, और ये डिसीजन किसके द्वारा लिया गया था? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा। यस, ये याद रखेंगे कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा ये डिसीजन लिया गया था। नेक्स्ट हम बात करेंगे फिलेटली स्कॉलरशिप स्कीम की, जिसका नाम है दीनदयाल स्पर्श योजना। सबसे पहले तो स्पर्श की आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, scholarship for promotion of aptitude and research in stamps as a hobby. ये आपकी दीनदयाल स्पर्श योजना है, ठीक है, बेसिकली डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के द्वारा रिलीज की गई थी। फिलेटली स्कॉलरशिप स्कीम है, ठीक, मतलब फिलेटली होता है the study of study and collection of stamps. किसके द्वारा लॉन्च की गई? डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के द्वारा। क्या लॉन्च किया गया? दीनदयाल स्पर्श योजना। स्पर्श क्या है? Scholarship for promotion of aptitude and research in stamps as a hobby. छठी से लेकर नौवीं क्लास के बच्चों में फिलेटली जो आपके स्टैम्प्स है उसके बारे में इंटरेस्ट जागरूक करने के लिए ही ये स्कीम लॉन्च की गई थी। The study and the collection of postage stamp is known as philately. Alright, next, next आता है इंडिया। इंडिया के द्वारा 54 टोटल रामसर साइट्स हो गई इंडिया में, लेकिन अभी ये डाटा अपडेट करते हैं। 54 के बाद 10 ऐड और की गई, फिर इसके बाद 11 और ऐड और की गई, अब टोटल है 75। मैं बता चुका हूं 75 साल हो गए इंडिया की आज़ादी को, तो उससे याद रखेंगे इंडिया में कितनी सारी रामसर साइट्स हैं, टोटल 75 रामसर साइट्स हैं इंडिया में। Moving on, next Odisha. Odisha के द्वारा मो बस सर्विस को लॉन्च किया गया और इसी को मो बस सर्विस को अभी prestigious UN public service award से सम्मानित करा गया था। विजया अमृतराज को ऑनर किया गया गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड से। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने होस्ट किया first ever national logistics excellence award कहां पर? न्यू दिल्ली में। दो रोबोट्स को भी इंक्लूड किया गया into the fire fighting team of New Delhi. यहीं पे याद रखेंगे, अगर मैं पूछूं पहला ड्रोन मेला कहाँ हुआ था? ग्वालियर में हुआ था, मध्य प्रदेश में। और मैं पूछूं कि लार्जेस्ट ड्रोन मेला कहाँ पे हुआ था? यह हुआ था आपका न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट आ जाता है उतामा, उनके द्वारा जीता गया Transylvanian Transylvania trophy at twenty first TIFF edition. Indian startup IG Drones won the prestigious Airwards for best drone organisation awards by Airwards के द्वारा इनको ही सम्मानित किया गया।
नेक्स्ट आ जाते हैं इसरो। इसरो ने लॉन्च किया इंडिया की कम्युनिकेशन सैटेलाइट जी सेट ट्वेंटी फोर को फ्रॉम फ्रेंच कीनिया। इसरो की ही बात करें तो इनके द्वारा तीन सिंगापुरियन सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया था from Satish Dhawan space centre using the G sat, G S L V C fifty three rocket. फिर इन्हीं के द्वारा earth observation satellite O three and Azadi sat को भी लॉन्च किया गया था using small satellite launch vehicle. ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं साउथ कोरिया। इनके द्वारा पहली सैटेलाइट लॉन्च की गई with homegrown Nuri rocket into orbit. Question पूछेगा कि नूरी जो रॉकेट है किस कंट्री के द्वारा डेवलप किया गया है, तो ये आपका साउथ कोरिया का रॉकेट है। चाइना ने नया batch of three Yangon, Yaogan thirty five remote sensing satellites को लॉन्च किया। फिर इन्हीं का एक खुद का प्राइवेट इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है Tiangong space station. Indian drone startup Garuda aerospace की बात करें, ये इनका अपना प्लांट कहाँ सेटअप करेंगे? मलेशिया में। और इन्हीं के द्वारा अभी ब्रांड एम्बेसडर किनको अपॉइंट किया गया है? एम एस धोनी को इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित करा है। काफी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, याद रखेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे सुनील चेत्री की। ये fifth highest goal scorer बन गए हैं in the international football history. और इन्हीं की बात करें तो इनको A I F F all India football federation का man footballer of the year से भी घोषित किया गया था। क्वेश्चन पूछेगा सुनील छेत्री किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं, तो ये फुटबॉल से बिलोंग करते हैं। इंडियन प्लेयर रुमेली धर, ये क्रिकेटर हैं और इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया from all the forms of cricket. Madhya Pradesh clinched the first ever Ranji trophy title against Mumbai, काफी इंपॉर्टेंट। साइकिलिस्ट रोनाल्डो, इन्होंने हिस्ट्री रच कर दी, लिख दी and became the first Indian to win the silver in the Asian championship. Indian women recurve team bag the silver medal in the archery world stage three in Paris. ठीक है, इसी के अलावा फ्रेंड्स अगर आपसे एक दो और क्वेश्चन मैं डिस्कस करूं, जैसे बताओ नॉर्वे चेस ग्रुप ए के विनर कौन रहे टूर्नामेंट के? आर प्रगनंदा। ठीक है, इसके बाद अगर मैं बात करूं एजरबाइजान ग्रैंड प्रिक्स किन के द्वारा जीती गई? मैक्स वर्स्टेपन ने जीती, और मैक्स वर्स्टेपन ने ही आपकी एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स को भी जीता था। फिर इसके अलावा अगर मैं आपसे पूछूं beach vigil app, beach vigil app किसके द्वारा लॉन्च की गई थी? गोवा के द्वारा ये लॉन्च की गई है बीच विजिल ऐप। इसी के साथ साथ अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए सीता शीतल षष्ठी, ये फेस्टिवल किसके द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है? उड़ीसा के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है। बाइको फेस्टिवल, बाइको फेस्टिवल किसके द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है? असम के द्वारा। असम के द्वारा ही क्या होता है? अंबुबाची फेस्टिवल। फिर अगर मैं बात करूं फसाई की, fourth edition of state food safety index की, किस स्टेट ने टॉप किया यहां पर? तमिलनाडु ने टॉप किया है in the fourth edition of FSSAI safe, food safety index. अगर मैं वाई एस आर यात्रा की बात करूं, वाई एस आर यंत्रा सेवा, किसके द्वारा लॉन्च की गई? आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, फिर इसी के द्वारा अगर एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, जरा बताओ, अभी रिसेंटली, अभी recently para shooting world cup कहाँ हुआ था? फ्रांस में हुआ था। यहां पर गोल्ड मेडल जीता है इंडिया के किन्होंने? अवनी लखेरा ने 2022 के पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप जो कि फ्रांस में हुआ था, गोल्ड मेडल जीता। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट। इसी के साथ साथ अगर आपसे क्वेश्चन पूछूं जरा मैं, बताओ, आ, फ्रूट सॉफ्टवेयर, ये एक फ्रूट सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है फार्मर्स के लिए, स्कीम थी, किन स्टेट के द्वारा? कर्नाटका के द्वारा ये लॉन्च की गई थी, काफी इंपॉर्टेंट। फिर सेंटर के द्वारा एक मिलिट्री रिक्रूटमेंट की गई थी, उसका नाम क्या था? अग्निपथ। क्वेश्चन पूछेंगे कि किसके द्वारा लॉन्च की गई थी, एक दो स्टेट देंगे और सेंटर दे देंगे, तो सेंटर के द्वारा ये लॉन्च की गई थी, याद रखेंगे। ठीक है, फिर इसी के साथ साथ अगर आपसे पूछा है नया ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट को अप्रूवल मिला, कहां पे सेटअप किया जाएगा ये? ढोलेरा में। और ढोलेरा कहां पर है, किस स्टेट में? गुजरात में। हम बात कर रहे हैं ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट की। तो फ्रेंड्स ये था हमारा सेशन। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही सेशन हम फ्यूचर में आप सभी के लिए लाते रहें तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये तो हमारी टॉपिक वाइज वीडियो है, इसी के साथ साथ Daily Current Affairs भी आप हमारे चेक कर सकते हैं, weekly current affairs, monthly current affairs, not just this, इसी के साथ साथ क्विज भी आप अटेंड कर सकते हैं हमारी कैरियर्स क्लाउड एप्लीकेशन पे, जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। नोट्स बनाइए, देखो तरीका क्या है, वीडियो देखिए, नोट्स बनाइए और फिर क्विज अटेम्प्ट कीजिए, बहुत अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी। और साथ-साथ होमवर्क क्वेश्चन को भी कमेंट करते रहिए, जो डेली बेसिस पे Daily Current Affairs पे आपको प्रोवाइड किए जाते हैं मेरे द्वारा, उनको कमेंट जरूर कीजिएगा। ये चार पांच चीज़ें अगर आप डेली बेसिस पे करते रहेंगे ना, और जो बच्चे मेरी इस, इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं उनका देखिएगा आप current affairs में कितनी ज़्यादा डिफरेंस होगा। जो जो बच्चे अभी कमेंट करते हैं ना, आज जल्दी से नीचे कमेंट करके बताओ क्या आपको डिफरेंस लगता है, आप आपके current affairs में चेंज आया है, क्या आपको लगता है कि आपको ज़्यादा चीज़ें याद रहती हैं अब, और अगर रहती हैं तो नीचे ज़रूर से कमेंट करके बताइए। So that's all for the day friends, thank you and have a nice day. Vikas signing off. That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं at the number seven six double seven triple three eight six two, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है विकास टेन। अगर आपको दस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास टेन का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक टेन के अलावा दस परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा।
और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।